एक हलचल भरे शहर में रवि नाम का एक मेहनती और ईमानदार मोची रहता था। उन्होंने अपने शिल्प पर बहुत गर्व महसूस किया। प्रत्येक जोड़ी के जूतों को अत्यधिक कौशल और समर्पण के साथ सावधानी से तैयार किया। रवि के जूते पूरे शहर में उनकी गुणवत्ता और स्थायित्व के लिए जाने जाते थे। एक दिन अर्जुन नाम का एक धनी व्यापारी रवि की विनम्र दुकान पर आया। शिल्प कौशल से प्रभावित होकर अर्जुन ने अपने लिए एक जोड़ी जूते मंगवाए। रवि ने लगन से काम किया, अपने सम्मानित ग्राहक के लिए जूते की सही जोड़ी बनाने में अपना दिल और आत्मा लगा दी। जैसे जैसे दिन बीतते गए, रवि ने जूतों को पूरा किया और उन्हें अर्जुन को भेंट किया। व्यापारी अंतिम उत्पाद से खुश था और उसने रवि को उसके प्रयासों के लिए एक अच्छी रकम का भुगतान किया। हालांकि पैसे गिनते समय रवि ने देखा कि अर्जुन ने गलती से उसे अपनी बकाया राशि का दोगुना दे दिया था। रवि का हृदय मोह और सत्यनिष्ठा के बीच फटा हुआ था। उसने अतिरिक्त धन के बारे में सोचा जो उसे आराम और विलासिता प्रदान कर सकता था, लेकिन गहरे में वह जानता था कि क्या सही है। बिना किसी हिचकिचाहट के रवि ने अर्जुन को गलती की सूचना देते हुए बुलाया। अर्जुन रवि की ईमानदारी और सत्यनिष्ठा से चकित था। उन्होंने रवि को बहुत धन्यवाद दिया और उनकी ईमानदारी के लिए उन्हें एक अतिरिक्त राशि से पुरस्कृत किया। रवि की सत्यनिष्ठा की चर्चा पूरे शहर में फैल गई और उसे अपने ग्राहकों से और भी अधिक सम्मान और प्रशंसा मिली। लोग न केवल उनकी असाधारण शिल्प कौशल के लिए, बल्कि उन पर उनके भरोसे के लिए भी उनकी दुकान पर आते थे। समय के साथ रवि का व्यवसाय फलता फूलता गया और वह शहर में सबसे भरोसेमंद और विश्वसनीय मोची के रूप में जाना जाने लगा। उनकी ईमानदारी ने न केवल उन्हें एक अच्छी प्रतिष्ठा दिलाई, बल्कि उन्हें सच्ची खुशी और संतोष भी दिया। कहानी का नैतिक यह है कि ईमानदारी और सत्यनिष्ठा मूल्यवान गुण हैं जो आंतरिक संतुष्टि और दूसरों का सम्मान दोनों लाते हैं। प्रलोभन के सामने भी अपने सिद्धांतों के प्रति सच्चे बने रहने से दीर्घकालीन सफलता और खुशी मिलेगी।